नमस्कार दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में शामिल करेंगे विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक तथा भारत तथा प्रमुख देशों की स्थिति। दूसरा टॉपिक जो होगा, जो इसे कवर करेगा, mppsc मुख्य परीक्षा पेपर 2 के यूनिट 3 का अंतिम टॉपिक जो कि media है और media से जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में है। और साथ ही हम बहुत सारे ऑब्जेक्टिव पेपर में पूछे जाने वाले विभिन्न प्रश्न जो कि प्री परीक्षा के हिसाब से या वनडे एग्जामिनेशन के हिसाब से महत्वपूर्ण होते हैं, इसके बारे में जानेंगे। साथ ही यदि हम मुख्य परीक्षा के हिसाब से देखना चाहें तो इससे जुड़े हुए प्रश्न अंतर्राष्ट्रीय संस्था रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स तथा इस रिपोर्ट की कुछ प्रमुख बातें जिन्हें जानना आवश्यक है तथा इस रिपोर्ट पर किन-किन स्थितियों का प्रभाव पड़ता है, हम इसे भी जानेंगे। हम शुरुआत करते हैं रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर संस्था के बारे में। यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो प्रेस की स्वतंत्रता के लिए कार्य करती है। यह संस्था media पर विश्व भर में होने वाली हमलों पर नज़र रखती है तथा उसी आधार पर अपनी रिपोर्ट को तैयार करती है। इसके अलावा यह संस्था विभिन्न देशों में सरकारों के साथ मिलकर उन देशों में प्रेस की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए भी कार्य करती है। और हम बात करें प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के हिसाब से तो इसकी स्थापना सन 1985 में रॉबर्ट मेनार्ड द्वारा की गई थी। इसका मुख्यालय पेरिस में है, जबकि कुछ इसके अन्य मुख्यालय भी स्थापित किए गए हैं, जैसे बर्लिन में, Brussels, Geneva, Madrid, Rome, Stockholm आदि प्रमुख स्थानों पर इसकी स्थापना की गई है। कार्यालय हैं जहां से इसके कार्य चलते हैं। इसके अलावा हम बात करें कि विश्व प्रेस सूचकांक में इंडिया का स्थान क्या है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। बहुत सारे पीएससी के एग्जाम्स में यह प्रश्न कई बार पूछा गया है, यूपी, एमपी। तो हम बात करें कि इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का जो स्थान है वह 142वां स्थान है। यह रिपोर्ट 20 अप्रैल 2020 को विश्व प्रेस सूचकांक के नाम से जारी की गई है। इसमें 180 देशों को शामिल किया गया है, जिसमें भारत की स्थिति 142वें स्थान की है। जबकि हम पिछले सालों से तुलना करें तो भारत की स्थिति 2017 में 136वें स्थान पर, 2018 में 138वें स्थान पर, 2019 में 140वें स्थान पर और वर्तमान 2020 में 142वें स्थान पर लगातार दो पायदानों की गिरावट जारी है। अब हम बात करते हैं कि कुछ अन्य देश जिसकी रैंक हमारे यहाँ के कुछ एग्जामिनेशन में पूछ ली जाती है, जैसे बात करें कि टॉप 3 कौन-कौन से होंगे। इस सूची में लगातार चौथी बार नॉर्वे पहले स्थान पर बना हुआ है। ध्यान रखिएगा, लगातार चौथी बार नॉर्वे।
और सबसे अंतिम में है नॉर्थ कोरिया, सबसे निचले स्थान पर है। दोनों देशों की शुरुआत करें तो स्पेलिंग एन से शुरू होती है, नॉर्वे पहले पर और नॉर्थ कोरिया अंतिम स्थान पर। अब यहाँ बात आती है दूसरा देश फिनलैंड और तीसरा देश डेनमार्क। ये तीन देश लगातार अगर आप देखेंगे तो पहली रैंक तो नॉर्वे की है, लेकिन दूसरी और तीसरी रैंक में परिवर्तन होता रहा है। अब बात करें कुछ अन्य देश जो हमारे भारत देश के सराउंडिंग या हम बोलें दक्षिण एशिया के देश हैं और उनके सूचकांक के स्थान भी देख लेते हैं जो पूछे जा सकते हैं। जैसे हमारा फेवरेट बोला जाए तो पाकिस्तान देश, वह भी तीन स्थान गिरकर एक सौ पैंतालीसवें स्थान पर आ गया है। बांग्लादेश एक स्थान गिरकर एक सौ इक्यावन पर आ गया है और चीन एक सौ सतहत्तरवें स्थान पर आ गया है, जो कि उत्तर कोरिया जो कि अंतिम स्थान पर है उससे मात्र तीन पायदान ऊपर है। कुछ अन्य प्रमुख देश जो विश्व वर्ल्ड लीडर कहलाते हैं, जैसे कि जर्मनी ग्यारहवें स्थान पर है, फ्रांस चौंतीसवें स्थान पर है, यूके पैंतीसवें स्थान पर है और वहीं अमेरिका जो वैश्विक शक्ति के रूप में जाना जाता है, बड़े लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है, पैंतालीसवें स्थान पर है। इन देशों पर भी हमारी निगाहें होनी चाहिए। दो प्रमुख अन्य देश बनते हैं जिनसे भारत का कंपैरिजन किया जाता है कई बार, जापान छियासठवें स्थान पर और एक सौ सातवें स्थान पर ब्राज़ील, जो कि हमसे बेहतर स्थिति में है क्योंकि हम एक सौ बयालीसवें स्थान पर हैं। अब हम इसी वीडियो में आगे जानेंगे कि इस रिपोर्ट में किन प्रमुख बातों को शामिल किया गया है जिन्हें हमें जानना आवश्यक है। सामान्यतः बहुत सारे लोग इन बातों को नहीं बताते हैं या वीडियो को शॉर्ट बनाने के लिए इन्हें छोड़ देते हैं, बट हम जानना चाहेंगे कि इन वीडियो में क्या-क्या शामिल है। पिछले साल अगर आप सभी को याद होगा, 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 हटाया गया था, जिससे भारत के अंदर कहीं ना कहीं स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई थी। उसका भी प्रभाव बहुत हद तक इस रिपोर्ट पर पड़ा हुआ है। और हम बात करें जम्मू कश्मीर में जब सरकार ने 370 को हटाने के लिए प्रयास प्रारंभ किया था, उसी समय सरकार ने राज्य में अतिरिक्त सैनिकों की तैनाती की, इंटरनेट और फ़ोन बंद किए और मनमाने ढंग से हजारों कश्मीरियों को हिरासत में ले लिया, जिनमें राजनीतिक नेता, कार्यकर्ता, पत्रकार, वकील और बच्चों सहित संभावित प्रदर्शनकारी भी शामिल थे। इसलिए इस रिपोर्ट में काफ़ी कुछ हद तक प्रभाव इसका भी पड़ा, लेकिन हम तुलना करें यदि पिछले साल से तो इसका प्रभाव कुछ हद तक कम होते हुए दिखाई दिया है, क्योंकि इसी रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2019 में किसी भी पत्रकार की हत्या नहीं हुई, जबकि 2018 में छह पत्रकारों की हत्या की बात शामिल थी। पुलिस की हिंसा, माओवादी हमले, आपराधिक जगत के समूह जो पत्रकारों और media के अगेंस्ट काम करते हैं और तथा राजनीतिक और प्रतिशोध शामिल था। तो ये एक सुखद समाचार है कि 2019 में इस रिपोर्ट में पत्रकारों की हत्या का जिक्र किया गया कि पत्रकारों की हत्या 2019 में नहीं हुई, जबकि 2018 में छह पत्रकारों की हत्या हुई थी, जो एक बहुत ही ज़्यादा चर्चा का विषय बना रहा। इसी में एक सर्वेक्षण को भी शामिल किया गया है। केंद्र सरकार के समर्थकों द्वारा सोशल नेटवर्क पर पत्रकारों पर निशाना साधा जाता है, नफरत वाले बयानों को बढ़ावा दिया जाता है, और कट्टरवादी राष्ट्रवादियों ने ऑनलाइन अभियानों पर पत्रकार तेज़ी से निशाना बने हुए हैं। साथ ही कट्टर राष्ट्रवादी शारीरिक हिंसा की धमकी देते हैं। इस रिपोर्ट में आम चुनाव के वक्त भारत में पत्रकारों के लिए सबसे खतरनाक समय बताया गया है। हिंदुत्व वाले विषयों पर बोलने या लिखने वाले पत्रकारों के खिलाफ सोशल media पर घृणित अभियान पर चिंता जताई गई है। इसी रिपोर्ट में कहा गया है कि जिन क्षेत्रों को प्रशासन संवेदनशील मानता है, वहाँ रिपोर्टिंग करना बहुत मुश्किल होता है। कश्मीर में विदेशी पत्रकारों को जाने की इजाज़त नहीं है और वहाँ अक्सर इंटरनेट काट दिया जाता है। ये सब बातें रिपोर्ट में शामिल हैं। हालाँकि बहुत हद तक वास्तविकता से ऐसा लगता है कि परे हैं, क्योंकि अभी वर्तमान जो गतिविधियाँ हैं इसमें बहुत अधिक हद तक फ्रीडम बढ़ी हुई है। फिर भी सोशल media का बढ़ता हुआ प्रभाव और उसका गलत प्रयोग कहीं ना कहीं इस रिपोर्ट को प्रभावित करता है। हम नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।